हाय।
हाय, कैसे हो?
सब ठीक, आप कैसे हो?
<laughs> मैं भी ठीक हूँ।
मैंने सुना आपको कोरोना हो गया था।
हाँ, हुआ था।
तो अब क्या स्टेटस है?
नहीं नहीं नहीं, अब तो मैं ठीक हूँ, रिकवर कर चुका हूँ।
कैसे हुआ?
क्या कैसे हुआ?
कोरोना?
अरे यार, बड़ी लंबी कहानी, फिर कभी सुनाऊंगा।
हम तीनों अपने अपने घर पे बैठे हैं, जितनी भी लंबी हो सुना दो, टाइम ही टाइम है।
हाँ, ये भी ठीक है। तो हुआ यूँ कि मैं घर पे बैठ के टीवी पे न्यूज़ देख रहा था। उस पर कोई ना कोई आके हर दो मिनट में बोल दे कि भाई बाहर मत निकलिए, बाहर कोरोना है, अपने आप को सुरक्षित रखिए, बड़ी खतरनाक बीमारी है और किसी को भी हो सकती है।
हम्म, ओके, फिर?
तो मुझे लगा कि अगर हम सब लोग अपने अपने घरों में घुस के बैठे रहेंगे तो बाहर कोरोना को कौन संभालेगा? वो तो बाहर छुट्टा घूमता रहेगा। ऐसे तो वो किसी दिन इस देश का मालिक बन जाएगा। भाई जब हम सबको पता है कि कोरोना इतनी खतरनाक बीमारी है तो उसको ऐसा छुट्टा घूमने के लिए नहीं छोड़ सकते ना। किसी ना किसी को तो उसका सामना करने के लिए घर से बाहर निकलना पड़ेगा, किसी ना किसी को तो उसके साथ दो दो हाथ करने पड़ेंगे, है कि नहीं?
तो आप कोरोना से दो दो हाथ करने बाहर चले गए?
नहीं, बाहर तो मैं बाकी काम निपटाने गया था।
कौन से काम?
अरे वही सब काम जो घर पे बैठ के नहीं हो सकते।
जैसे कि?
जैसे कि पैसे कमाना, तरक्की करना, कुछ अचीव करना, फेमस होना, यही सब काम।
तो हो गए फेमस?
नहीं।
फिर?
फिर क्या?
फिर CORONA Kaise Hua?
तो बस ऐसे ही एक दिन मैं अपने सपने पूरे करने के लिए मार्केट में घूम रहा था, तो मुझे अचानक एक गोलगप्पे वाला दिखाई दिया। मैंने सोचा यार घर के लिए आलू टिंडे तो मैं बाद में भी खरीद सकता हूँ, क्यों ना आज पहले एक प्लेट गोलगप्पे ट्राई कर ली जाए।
अच्छा।
तो मैंने एक की जगह दो प्लेट गोलगप्पे खाए। अब क्या करें, गोलगप्पे थे इतने टेस्टी।
और उससे आपको कोरोना हो गया?
अरे कहाँ, वहाँ से तो मैं अमिताभ बच्चन की तरह निकला और सीधा पहुँच गया फ्रूट वाले के पास।
वो क्यों?
वो क्या है ना, जब हम गोलगप्पे खा रहे थे तो फ्रूट वाला हमें शोले की जया बहादुर की तरह ऐसे देख रहा था, आंखें फाड़ के।
फिर?
फिर क्या, हमसे रहा नहीं गया, हम पहुंच गए उसके पास और जाते केले का भाव पूछ लिया। उसने कहा सत्तर रुपये दर्जन। हमने कहा महंगे हैं, तो उसने कहा सर क्या करें, सप्लाई कम है, आप ऐसा कीजिए ग्रेप्स खरीद लीजिए, एक सौ बीस रुपये किलो है। हमने भी थोड़ा सोचा, चतुराई दिखाई और दो किलो सेब खरीद ली।
लेकिन केले सत्तर और सेब दो सौ ज़्यादा महंगा नहीं हो गया है?
हाँ महंगे तो थे, लेकिन क्या करें, सप्लाई कम है ना।
तो कोरोना फ्रूट वाले से हुआ?
ना वो तो बिल्कुल ठीक था, एकदम हट्टा कट्टा, दोनों हाथों से मक्खियां भी उड़ा रहा था।
फिर?
फिर फिर मैं पहुंचा सब्जी वाले के पास, थोड़ा बहुत मोल भाव किया और झोला भर के सब्जियां खरीद ली। अब क्या करें, लॉकडाउन है, खपत ज़्यादा होती है तो हफ्ते भर की एक साथ ले ली।
तो क्या सब्ज़ी वाले से कोरोना हुआ?
अरे कहाँ, उसने तो सब्ज़ी के साथ मिलने वाला फ्री धनिया नहीं दिया, कोरोना कहाँ से देगा? एक नंबर का कंजूस था साला। मैंने भी उसे एक फटा नोट चिपकाया और इससे पहले उसे पता चलता भाग के गाड़ी में बैठ गए।
फिर?
फिर जैसे मैंने गाड़ी स्टार्ट की, मेरा फ़ोन बजने लग गया। मैंने देखा मेरा दोस्त शेखर कॉल कर रहा था तो मुझे आंसर करना पड़ा। मैंने बोला, हेलो। तो उसने कहा, हेलो, बाद में, पहले घर आ जा, पार्टी करेंगे। मुझे लगा, यार लॉकडाउन है, दोस्त अकेला घर पे बोर हो रहा होगा तो मैं पहुँच गया उसके घर पे, उसका टाइम पास करवाने।
ओके।
वहाँ जाके देखा, उसने तो पूरी महफिल जमा रखी थी। चार लौंडे, छह लौंडिया हनी सिंह के गाने पे यूँ कूले मटका रहे थे।
अच्छा।
हाँ और हमें भी बोले, नाचो। अरे भाई, जब हमें डांस वांस आता ही नहीं तो नाचे कहाँ से? बाद में जब लड़कियों ने इंसिस्ट किया तो हमारा भी थोड़ा प्रभुदेवा लीक हो गया। फिर जैसे ही हमने नाचना शुरू किया, माँ कसम सबने अपने अपने कोने पकड़ लिए। और ऐसी भौचक्की नज़रों से हमें देख रहे थे, जैसे वहाँ पे हम नहीं, साक्षात माइकल जैक्सन नाच रहा हो। मतलब इतना ज़ोर का नाचा मैं, पूरा डांस फ्लोर फाड़ के रख दिया, चारों तरफ़ धूल ही धूल।
फिर?
फिर मैंने चार पाँच पैक पिए और अपने घर की तरफ़ चल पड़ा।
लेकिन तुम्हारे पास तो गाड़ी थी ना, फिर चलने की ज़रूरत कैसे पड़ गई?
देखो भाई, ड्रिंक करने के बाद ड्राइव करना सेफ़ नहीं होता है। तो एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन मैंने अपनी गाड़ी वहीं छोड़ी और पैदल चल पड़ा। आगे आगे देखा तो फ़िल्म की शूटिंग हो रही है। पचास साठ लोग ऐसे घेरा बना के खड़े हुए रात में। तो मैंने भी सोचा यार फ़िल्म की शूटिंग हो रही है, देख लेता हूँ, पता ही चल जाएगा एक्टर कौन है। तो पता चला कि कोई सी ग्रेड कैरेक्टर आर्टिस्ट होते हैं ना, उनके साथ फ़िल्म बना रहा है। गंदी सी शक्ल वाला हीरो और भद्दी से दिखने वाली हीरोइन, दोनों के दोनों ओवर एज, इतना मेकअप होता होता चेहरे पे, और साले दोनों के दोनों ओवर एक्टिंग कर रहे थे। और स्टोरी ऐसी कि कम से कम डेढ़ लाख फ़िल्में तो बॉलीवुड में बन चुकी हुई इस सब्जेक्ट पे, एकदम घिसी हुई।
फिर?
फिर क्या, मैं गया डायरेक्टर के पास, मैंने बोला कि यार कुछ इंसेप्शन जुरासिक पार्क जैसी फ़िल्में बनाओ, ये क्या बकवास बना रहे हो? तो उसने मुझे ऐसे देखा और थोड़ी देर देखता रहा और साले के दिमाग में पता नहीं क्या आया कि मुझे उठवा के बाहर फेंकवा दिया।
अच्छा।
फिर?
फिर क्या था, मैं उठा, कपड़े झाड़े और घर चला गया, जाके सो गया।
तो फिर CORONA Kaise Hua?
पता नहीं यार कैसे हो गया, सुबह उठा तो कोरोना हो रखा था। साली अजीब बीमारी है, घर बैठे बैठे हो जाती है। मुझे तो लगता है मेरे पड़ोसी की वजह से हुआ है, उसकी बीवी रोज बाहर घूमती रहती है।